Hello friends, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट Interview Question को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन SQL बेस्ड है एंड इसमें हमसे पूछा गया है कि identify overall allocation status of employees in an organisation. तो बेसिकली हमें एलोकेशन स्टेटस के बारे में इंफॉर्मेशन फाइंड आउट करनी है एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे हैं हमारे किसी ऑर्गेनाइजेशन में। तो हमारे पास डेटा था वो कुछ इस तरीके से गिवन था। इसके अंदर हमारे पास एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय नेम और अगर वो एम्प्लॉय किसी क्लाइंट project में काम कर रहा है तो वो मेंशन्ड है, एंड अगर वो कोई इंटरनल असाइनमेंट में एलोकेटेड है तो वो यहाँ पे मेंशन्ड है। तो अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को ब्रीफ में बताऊँ तो यहाँ पे हमारे पास एक एम्प्लॉय आईडी कॉलम है जिसमें डिफरेंट एम्प्लॉय आईडीज गिवन है, एम्प्लॉय नेम है इन एम्प्लॉयज़ के, और फिर हमें दिख रहा है कि ये एम्प्लॉय क्लाइंट project में काम कर रहा है या फिर इंटरनल असाइनमेंट में काम कर रहा है। तो अगर इंटरनल असाइनमेंट के नीचे येस है तो रोहन जो है वो इंटरनल असाइनमेंट कोई जो ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे एलोकेटेड है, और अगर जैसे मोहन का आप देखते हैं तो ये क्लाइंट project में काम कर रहा है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि जैसे नाथन है या फिर अगर मैं बात करूँ रीटा है, ये किसी भी ना तो क्लाइंट project में एलोकेटेड है ना ही इंटरनल असाइनमेंट में काम कर रहे हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के। अब, अब ऐसे एम्प्लॉयज़ को हमें आइडेंटिफाई करना है जो किसी भी ना तो वो क्लाइंट project में काम कर रहे हैं ना ही वो इंटरनल असाइनमेंट में एलोकेटेड हैं। तो यही हमारा क्वेश्चन है कि identify overall allocation status of employees in an organisation. तो एक कुछ ऐसा Interview Question हमसे पूछा गया है। तो ये हमारा गिवन टेबल स्ट्रक्चर है। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए हम, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीपल नल वैल्यूज़ गिवन है, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा COALESCE के अपने SQL के COALESCE function को। COALESCE की हेल्प से हम क्या करेंगे, हम आइडेंटिफाई करेंगे ऐसे एम्प्लॉयज़ जो किसी भी project में एलोकेटेड नहीं है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि COALESCE function काम कैसे करता है, क्या पर्पस होता है SQL में उसका, और फिर हम इस Interview Question के सोल्यूशन को डिराइव करेंगे यूजिंग COALESCE function. तो सबसे पहले देख लेते हैं COALESCE function होता क्या है और कैसे काम करता है। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं COALESCE function की अगर हम स्टेटमेंट देखते हैं तो it returns first non null value from a list of expressions. तो ये हमारे पास लिस्ट ऑफ एक्सप्रेशंस गिवन होगी, तो इसमें से कोई भी फर्स्ट नॉन नल वैल्यू, जो भी फर्स्ट नॉन नल वैल्यू होगी उसको नॉन नल वैल्यू को ये रिटर्न कर देगा। ये इसका इम्पॉर्टेंट फंक्शन होता है कि नॉन नल वैल्यू को रिटर्न करना।
अब जो इम्पोर्टेंट बात आती है कि SQL में इसका इतना फ्रीक्वेंट यूज़ क्यों होता है, क्योंकि SQL कॉलम से हम कई बार आइडेंटिफाई करते हैं कि नल वैल्यूज़ प्रेजेंट है। तो ऐसे सिनेरियो में हमें जब आउटपुट में से नल को रिमूव करना है, नल वैल्यूज़ के प्लेस में कोई वैल्यू इंसर्ट करनी है, कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू इंसर्ट करनी है, ऐसे Scenarios में COALESCE function हमारे लिए बहुत हैंडी होता है और हम फ्रीक्वेंटली इसको यूज़ करते हैं। तो मैं कुछ अगर बेसिक एग्जांपल यहाँ पे आपको COALESCE function के समझाऊँ तो कई बार इंटरव्यूअर क्या करता है, ऐसे Scenarios आप लोगों के आगे रख देता है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले मैं आपको केस वन से के थ्रू समझाता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक डमी एग्जांपल यहाँ पे आप लोगों के लिए शो करूँगा। तो इसमें मैंने क्या किया है, select COALESCE E S C E okay and यहाँ पे हम पास कर देंगे सबसे पहले null value and let suppose हम पास कर रहे हैं हेलो एंड uh, इसके बाद फिर नल एंड लेट सपोज हम पास कर देते हैं वर्क। ये कुछ इस तरीके से हमने पहला सिनेरियो लिया है। जब इसको हम रन करेंगे तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट नॉन नल वैल्यू, इस पूरे आर्ग्यूमेंट लिस्ट, ये पूरी एक लिस्ट थी आर्ग्यूमेंट्स की, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो था वो नल था। तो हमने देखा था कि जो COALESCE होता है वो non null value, first non null value को रिटर्न करता है। तो फर्स्ट नॉन नल वैल्यू थी हेलो, तो इसने यहाँ पे हेलो को रिटर्न कर दिया। अब हम देखते हैं केस टू, वो मैं थोड़ा सा स्मॉल कर देता हूँ और इसके ओके, अब और बेटर विजिबल होगा आपको। अब हम एक बार केस टू भी देख लेते हैं। अब मैंने क्या किया, सेलेक्ट, यहाँ पे अब मैंने पहले लिख लिया हेलो एंड यहाँ पे नल, इस तरीके से मैंने इसको लिख लिया है। परफेक्ट। अब जब इसको हम रन करेंगे, एक बार इसको रन कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट आर्ग्यूमेंट ही हमारी नॉन नल थी, तो यहाँ पे आउटपुट में एज एक्सपेक्टेड हमारे पास हेलो रिटर्न हो गया है। भाई केस थ्री लेते हैं जो इंटरव्यूअर कई बार हमें कंफ्यूज करने के लिए देता है, वो कुछ इस तरीके से होता है केस थ्री। उसमें इंटरव्यूअर क्या करेगा आप लोगों को, और ये मैं क्यों एम्फेसाइज कर रहा हूँ क्योंकि देखिए Interview Question एक तरफ है एंड ये जो स्मॉल Scenarios होते हैं जनरली इंटरव्यूअर आपके सामने प्रेजेंट कर देता है और उससे आपको क्विकली आंसर एक्सपेक्ट करता है। तो आपको खुद से प्रैक्टिस करनी है सारे Scenarios, मैं कहूँगा 180 डिग्री सिनेरियो जितने भी होते हैं आप लोगों को देख लेने हैं कि क्या आउटपुट आता है, ताकि उस वक्त आपको आंसर हैंडी रहे जब आपसे इंटरव्यूअर ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो अगर यहाँ पे मैं कर देता हूँ नल नल कुछ इस तरीके से कर देता हूँ, या एंड एक और नल। तो यहाँ पे क्या किया मैंने, सारी वैल्यूज़ को नल कर दिया है। यहाँ पे मैंने सारी वैल्यूज़ को नल कर दिया है। तो जब मैं इसको रन करता हूँ, जब मैं इस वाले अपनी क्वेरी को रन करूँगा तो आप देख सकते हैं आउटपुट भी मेरा नल ही आ रहा है, क्योंकि वो पहले उसने फर्स्ट आर्ग्यूमेंट को देखा, ये नल मिली तो वो सेकंड पे गया, सेकंड भी उसे नल मिली, फिर वो थर्ड पे गया, थर्ड भी उसे नल मिल रही है, तो हमें नॉन नल वैल्यू तो मिल ही नहीं रही है। तो COALESCE ने फाइनली सरेंडर कर दिया और नल वैल्यू को ही रिटर्न कर दिया। उसको नॉन नल वैल्यू मिली ही नहीं कि अपने आर्ग्यूमेंट लिस्ट में। अगर हाँ उसे मिल जाती, जैसे यहाँ पे उसे सेकंड वैल्यू जो थी हमारी आर्ग्यूमेंट लिस्ट में सेकंड वैल्यू हमारे को हेलो मिल गई, हेलो रिटर्न कर दिया था। पर केस थ्री में क्या हुआ, उसको जो तीनों हमारी आर्ग्यूमेंट लिस्ट में वैल्यूज थी उनमें से कोई भी नॉट नल वैल्यू नहीं मिली, तो उसने नल ही फाइनली आउटपुट दे दिया। तो इस तरीके से कुछ Scenarios बनते हैं। मैं भी कोशिश करता रहता हूँ कि कम्युनिटी सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा इस तरीके के बेसिक Interview Question आप लोगों के साथ share करूँ, ताकि आप लोग खुद से प्रैक्टिस करें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि देखिए interview में जब आप जाते हैं तो आपके पास टाइम बहुत लिमिटेड होता है, तो वो आप खुद से जब भी आपके पास स्पेयर टाइम है आप खुद से इस तरीके के Scenarios को प्रैक्टिस कीजिए, ताकि जब, जब भी आप इंटरव्यूअर को फेस करें तब आपके पास आंसर सारे हैंडी हों। तो ये तो कुछ केसेस हुए जिसके थ्रू मैंने आप लोगों को बेसिक कैसे काम करता है COALESCE वो समझाया। इसके अलावा भी कुछ Scenarios होते हैं, जैसे कई बार एक सिनेरियो और भी होता है, मैं आप लोगों को वो भी दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे अगर मेरे पास नल था, वन था एंड हेलो था और लेट्स सपोज ओके, ये तीन चीज़ें थी हमारे पास आर्ग्यूमेंट लिस्ट में। तो अब कई बार इंटरव्यूअर पूछता है कि is this a valid statement, a valid query. तो सबसे पहले आप कंफ्यूज हो जाते हो, यहाँ पे तो हमारे पास एक इंटीजर है, यहाँ पे एक स्ट्रिंग गिवन है, तो पता नहीं ये एक वैलिड SQL क्वेरी है या नहीं। तो ऐसे में हमें ये ध्यान रखना है कि ये एक वैलिड SQL क्वेरी है। जब हम इसको रन करते हैं यहाँ पे तो आप देख सकते हैं सिंपल जैसे COALESCE function काम करता है, पहली वैल्यू इसे आर्ग्यूमेंट लिस्ट में नल मिली, इसने दूसरी वैल्यू पे गया, दूसरी इसे नॉट नल मिल गई, वन मिल गया, तो वन इसने आउटपुट दे दिया। It's as simple as that. तो ऐसे Scenarios में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिंपली ये देखना है, पहले से खुद से प्रैक्टिस करनी है एंड आप लोगों को आंसर्स को हैंडी रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तो रहे कुछ बेसिक Scenarios जो मैंने यहाँ पे कवर करे। मैं कोशिश करूँगा कि कम्युनिटी सेक्शंस में इन कुछ Scenarios को share कर दूँ ताकि आप लोग भी खुद से प्रैक्टिस कर पाएँ। अब चलते हैं हम अपने Interview Question पे और उसे देखते हैं किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। अब एक बार हम अपने Interview Question को भी सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारा टेबल का स्ट्रक्चर था। तो जैसे क्वेश्चन में पूछा गया है identify overall allocation status of employees in an organisation, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नल वैल्यूज़ वर्क जो working in client project column है वहाँ पे भी प्रेजेंट है, working in internal assignment column है वहाँ पे भी प्रेजेंट है। तो मैं क्या करूँगा, मैं बहुत ही बेसिक क्वेरी यहाँ पे COALESCE की हेल्प से लिखूंगा इसके आंसर को डिराइव करने के लिए। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी एम्प्लॉय आईडी कॉलम ले लेना है एंड एम्प्लॉय नेम, ये दो कॉलम मेरे यहाँ पे आ जाएंगे। थोड़ा सा ओके। एंड अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे अपने COALESCE function, जो हमारे SQL में COALESCE function होता है, इसको हमें यहाँ पे यूज़ कर लेना है। ओके, तो COALESCE में क्या करना है हमें, जैसे आप लोगों को पता है COALESCE will return first non null value. तो हमें ये देखना है सबसे पहले अपने कॉलम को वर्किंग इन क्लाइंट project. तो सबसे पहले जो हमारा वैल्यू है वो वर्किंग इन क्लाइंट project में है, वो रिटर्न कर दे। ओके, या फिर अगर वर्किंग इन क्लाइंट project नहीं है तो अगर वो इंटरनल असाइनमेंट में काम कर रहा है तो वो रिटर्न कर हो जाए हमारे पास। तो वर्किंग इन, अगर वो इंटरनल कोई जैसे इंटरनल project होते हैं ऑर्गेनाइजेशंस में, अगर वो उनमें काम कर रहा है तो वो रिटर्न हो जाए, वो पता लग जाए स्टेटस में हमारे। लेकिन अगर वो ना ही क्लाइंट project में काम कर रहा है, ना ही वो किसी इंटरनल किसी ऑर्गेनाइजेशन project में काम कर रहा है, तो वो क्या करे, नॉट एलोकेटेड जहाँ पे दिखाए मेरे को नॉट एलोकेटेड, तो वो मेरे स्टेटस कॉलम में एलो, इसको मैं नाम दे देता हूँ एलोकेशन स्टेटस। तो वो क्या करे, मेरे एलोकेशन स्टेटस में मुझे दिखाए नॉट एलोकेटेड। तो इससे मैं क्या करूँगा, इससे क्या एडवांटेज होगा, मेरा ओवरऑल एलोकेशन स्टेटस आ जाएगा। तो मैं जब रन करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि एम्प्लॉय आईडी वन, जो एम्प्लॉय नेम जिसका रोहन था, वो एलोकेशन स्टेटस उसका येस था, मतलब वो एलोकेटेड था किसी project में। सिमिलरली जो मोहन था वो भी एलोकेटेड था। हमें देखिए ये मतलब नहीं है कि वो इंटरनल project में एलोकेटेड है या क्लाइंट project में, हमें मतलब है कि वो एलोकेटेड होना चाहिए, और अगर वो एलोकेटेड नहीं है तो हमें दिखे नॉट एलोकेटेड। तो यहाँ पे क्या हुआ, जैसे नाथन है, अब नाथन जो था, नाथन ना तो ही किसी क्लाइंट project में काम कर रहा था, ना ही वो किसी इंटरनल project में एलोकेटेड था, तो उसका स्टेटस आ रहा चाहिए नॉट एलोकेटेड। तो यहाँ पे मेरा नॉट एलोकेटेड आ गया। आगे चलते हैं, टॉम भी एलोकेटेड है, केन भी, मैट भी, साइमन भी, रीटा, रीटा नॉट एलोकेटेड है, ये ना ही इंटरनल project में ना क्लाइंट project में, तो ये हमारे पास रीटा भी आ गया यहाँ पे। इस तरीके से रमेश जो है वो भी एलोकेटेड है, राजेश भी नॉट एलोकेटेड है, यानी ये भी ना तो क्लाइंट project में एलोकेटेड है ना ही इंटरनल project में। तो ओवरऑल हमारे पास थ्री एम्प्लॉयज़ आ गए, रीटा, राजेश एंड हमारे पास नाथन, थ्री एम्प्लॉयज़ आ गए जो नॉट एलोकेटेड थे। तो जनरली जो एच आर्स होते हैं वो अवेयर होते हैं, वो इस तरीके से देखते हैं कि कितने एम्प्लॉयज़ उनके अभी एलोकेटेड नहीं हैं और उसकी हेल्प से इस तरीके से वो आइडेंटिफाई कर पाते हैं ओवरऑल एलोकेशन स्टेटस और जो नॉट एलोकेटेड रिसोर्सेज हैं उनको एलोकेट करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा ही क्वेश्चन हमसे पूछा गया था। तो रियल वर्ल्ड में भी इसका इस, इस टाइप के क्वेरीज का यूज़ होता है, जब अगर हमारे को जैसे रिसोर्सेज को एलोकेट करना है, या फिर अगर मैं दूसरे टर्म्स में बताऊं तो कई बार क्या होता है हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन अगर किसी कॉलम में प्रेजेंट नहीं है तो उसको किसी डिफ़ॉल्ट वैल्यू से हमारे को रिप्लेस करना है, तो ऐसे सिनेरियोज में भी हम COALESCE का वहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये interview question क्लियर हुआ होगा, समझ आया होगा। एंड आपके इसके रिलेटेड कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में share कर सकते हैं, मैं आंसर देने की कोशिश करूँगा। एंड फ्रेंड प्लीज़ इस चैनल को subscribe कीजिए। मैं देखता हूँ हमारे काफ़ी व्यूअर्स हैं, व्यू करते हैं वीडियोस पर वो subscribe नहीं करते, तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe कीजिए। आपको इसी तरीके की क्वालिटी वीडियोस इस चैनल पर मिलती रहेंगी। एंड वीडियो को like भी जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।